इतिहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मगदम है अहम खबर पर एक नज़र भारत देश एक धर्म निर्पेक्श मुल्क है जिसमें सभी धर्म मजब को बराबर का हक दिया गया बारत के सम्विदान यानि आईने हिंद की खुबसूरती यह है कि किसी धर्म मजब को फोकित नहीं दी गई सभी को एक तरह जिन्दगी जीने का वाकारू मरतबा दिया गया पर पिछले कुछ सालों से अकलेती माशरे के समाज को भला बुरा कहने के रस्म ही जारी हुए खैर इसी के मदे नजर एक पर फिर बिलगाम शेहर उतराब में इस तरह का जहर गोलने की कोशिश की जा रहे है राम सेना के मुख्या प्रमोद मुटालिक ने एक बार जहरा लुदा तक्रीर करते हुए मुस्लिम माशरे पर तोहीन आमोज अलफाज इस्तमाल किये बिलगाम शिला अथनी तालुका के उगार में प्रमोद मुटालिक ने प्रेस कांफरेंस के दौरान मुस्लिम माशरे को निशाना बनाते हुए कहा कि इस समाज को हर लिहाद से पीचे दकेल ना होगा जहां भी मौका मिले इन्हें मारना है मुतालिक का कैना है के हिंदूओं को इनका हक नहीं मिल रहा है मुतालिक ने भाजपा पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि एक्तदार हासिल होने के बावजूद मुसल्मानों को भाजपा की जानिव से चूट दी जा रही है जबके भाजपा को चाहिए था कि इन्हें और दबाते पर अफसोस आज मुसल्मान भारत में बेखाफ है हिंदूओं से उन्होंने सवाल किया के खामश क्यों हो बहुत कुछ मुस्लिम माशरे के खिलाफ अलफाज इस्तमाल किये गए मुसल्मानों के कतले आम का नारा भी लगाने वाले की आखिर गिरफतार क्यों नहीं होती इस तरह के सवाल भी पूछे जा रहे कारवाई क्यों नहीं की जाती क्या भाजपा हुकुमत में इन्हें खुली अजादी दी गई है ये नया दौर है जहां पहले चिपते चिपाते बयानात किये जाते थे पर अब तो खुले आम प्रेस कॉनफरंस में जहर आलूद बयानात दिया जा रहे इसके इस बयान के तमाम सेकुलर लोगों में नाराजगी का इजार करते वे मुतालिक पर मुकदमे दाहर कर सकत सजाका मुतालबा किया गया अभी तक इसके खलाब इस बयान पर मुकदमाद दर्ज नहीं किया गया आखरे से भड़काओ बयाना दे कर नफरत का जहर गोल कर आखर इन लोगों को क्या महसर होता ऐसा सवाल भी हवाम की जानिब से पूछा जा रहा है बेलगाम कारपोरेशन इंतखाबात के मद्दे नजर तमाम सियासे पार्टियां भी सरगर्ण महोती नजर आ रही है यमायम के जिम्दारान ने इस बार बल दिया इंतखाबात में शिरकत का पैगाम दिया वहीं दूसरी और भाजपा और कॉंगरेश भी अपने अपने उम्मीदवार उतारने की कोशिश कर रहे है रियासत कॉंग्रेस पार्टि सदर डीके शुकुमार ने खुतूत के जरिये बल गाम मुंसिप पार्टी के 58 वार्डों की बुद कमिटियों को तश्कील देने की हिदायत दिये लिहाजा बतर अब्जरवर पीवी मोहन को मुंतकब किया गया तो साभी के मेले जनफ फिरोज सेट, मेले ग्रामीन, मौतरमा लक्चमी बढ़कर और यमडी नारायन को कन्वेनर बनाया गया कॉंग्रेस पार्टी माजो से छोड़ कर एक बार फिर चुनावी मैदान में नई जोश के साथ किस्मत आजमानी की बात कही जारी है तो भाजपाप न वही हिंदुतों वाला कार्ड खेलने के लिए तैयार है वैसे देखा जाए तो बेलगाम शहर में एमियेस का तसलुत काफी हुआ करता था पर इस बार कार्पोरेशन चुनाव पार्टी के परचम तेले लड़ा जाएगा महराश्य की करन समीती मुखालिब तमाम पॉल्टिकल पार्टी इस तरह की तस्वीर सामने नजर आर भी है अपने उमिद्वार समीती भी उतारने वाली है पर लिहाज़ा चुनाव बड़ा दिल्चस्प नजर आ रहा है बेलगाम कर्परेशन पर आखर किसका परचमला रहा जाएगा बेलगाम शहर में मराटी समाज की तायदत काफी है लियाज है इसका फाइदा यमियस को होगा या फिर मराटा प्रादी करेने नहीं मराठी तरक्यात के लिए रियासत हकूमत की जानिब से पचास करोड की इंदाद दिये जाने पर कुछ मराटा होट इस बार भाजपा की तरफ जा सकते हैं क्या ऐसा सवाल भी लाजिम हो गया इससे पहले कुल हिंद पार्टियां पक्ष के तोर पर वाड़ों से अपने उम् सबार बल दिया इंतखाबाद का एलान हुआ है पर अब तक किसी मक्सूस तारीक का एलान तो नहीं हुआ है हासिल इत्तरा के मुटाबिक मार्चाखर में चुना होने के इमकानां जाहिए जा सकते हैं अक्सर माशरे में मर्दों पर हिल्जाम लगाए जाता है औरतों पर जल्म ज्यादती की जाती है हकीकत भी यहीं हो सकती है पर इस तरह के मामले कहीं सारे दर्ज किये जाते हैं जहां खवातिन मर्दों पर ज्याद्ती करती दिखाई देती है कहीं मुकद में कहीं वारदाते इसी होती है देखी सुनी भी है पर माशरे में खवातीन को हमेशा हमदर्दी या मजलूम के तौर पर देखा जाता और शायद कभी-कभी मर्दों की मजलूमियत को इसी वज़े से नजर अंदाज भी किया जाता है इसी तरह की वारदार रामदुर्ग तालुका के इनकी शादी दो सगी बेहनों से हुई शुरुआत में जिन्दगी बड़ी खुशगवार थी पर कुछ ही मैनों में अख्तालाफा शुरू है लिहाज लिहाज आ दोनों बेहने माई के चली गई तमाव पंचायत और दिगर गाउं के जमेदारों के जरिए इन्हें वापीस भिष्लाने की कोशिश की गई इतजाभी की गई पर दोनों बैहने बजाए वापीसाने के भाष् ? संगटनाओं के जरीया हिरासा करने लगे Hey, दोनों बैनों ने दोनों भाईयों पर दूसरी शादी करने का जूटा इलजाम लागा कर कट कोल पुलिस थाने में फर्याद दर्ज के लिहाज़ा यहीं के दबाओं में बेलगाम पहुंचे और यहीं पर कयाम पज़रे क्योंकि दो दिन की छुटी क्रिस्मस और इत्वार होने की वज़ा से अब बरोज पीर हो सकते कल डीसी बेलगाम को मिलकर अपनी तकलीफ को बयान करेंगे दो नवाईयों की कहानी शहर में बहस का मौदू बना हुआ है मर्दो झाल